अस्सलाम वालेकुम guys, my name is Mohammad Mubashir Irfan, you are watching Crypto Mobi YouTube channel. Welcome to the market updates. और ये आज की जो वीडियो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि डेली लेवल पे एक बहुत बड़ी एक्टिविटी हो रही है और यहाँ पर वीकली लेवल पर एक उससे भी बड़ी एक्टिविटी हो रही है, ठीक है। तो यहाँ पे BTC क्या फाइनल मूव ले सकता है और कहाँ तक ये करेक्शन एक्सपेक्टेड है और वो कौन सा ऐसा एरिया है जहाँ पे अगर आपको BTC मिले तो आपको किस तरह की कॉइन्स के अंदर एंट्री लेनी है और कितनी पैसों से आपने एंट्री उनके अंदर जो है वो लेनी है, ठीक है। किस तरीके से आपने मार्केट की मूव को फॉलो करना है, नेक्स्ट बुल रन के लिए आपने क्या करना है चीज़ों को, ठीक है। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं यहाँ पे हमारे पास राइजिंग वेज पैटर्न से। यहाँ पे आप देख सकते हो कि यार यहाँ पर BTC की हिस्ट्री में जब भी राइजिंग वेज पैटर्न बने तो मार्केट ने कुछ इस तरीके से रिएक्ट किया, ठीक है। यहाँ पे मैंने आप लोगों को थोड़ी सी हिस्ट्री भी दिखाई है चार्ट के अंदर और यही चीज़ कल मैंने डिस्कॉर्ड में भी शेयर की थी कि आप लोगों को क्या लगता है when Bitcoin was trading at maybe twenty three thousand two hundred dollars, और तब मैंने आप लोगों से सवाल किया था और अभी BTC ने तो यहाँ पे ब्रेक डाउन जो है वो कर दिया है, ठीक है। यहाँ पे मैं आपको फोर आवर्स का चार्ट ओपन करके दिखाता हूँ। ये राइजिंग वेज पैटर्न तो बन ही रहा था, ठीक है। यहाँ पे हम ये एक्सपेक्ट भी कर रहे थे और मैंने यहाँ पे यही कहा था कि यहाँ पे इस वक्त डायरेक्टली डंप नहीं आएगा, पहले एक पंप देके लोगों के सेंटिमेंट्स को चेंज किया जाएगा। तो एक्जैक्टली वैसा ही हुआ, twenty three thousand two hundred dollar से मार्केट को पंप किया गया twenty three thousand five hundred dollars तक, ताकि जितने शॉर्टर शॉर्ट करके बैठे उन सबके सेंटिमेंट्स को चेंज किया जाए और मार्केट में एक अच्छी सी लिक्विडिटी लाई जाए, मतलब लोगों को लिक्विडेट किया जाए, ठीक है। तो इस तरीके के सीन जो है वो हुआ और लेकिन मार्केट ने इतनी बड़ी भी विक नहीं दी ऊपर की तरफ, एक अच्छी विक दी लेकिन इतनी भी बड़ी नहीं दी, ठीक है। डंप जो हम ओवरऑल एक्सपेक्ट कर रहे थे वो मार्केट ने ब्रेक डाउन कर दिया। अब कौन से ऐसे एरिया से जो बिटकॉइन को होल्ड करना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तो उसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं, ठीक है। सबसे पहले हम यहाँ पे देखेंगे मार्केट के क्या चीज़ें इस वक्त मार्केट के अंदर जो है वो हो रही हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल अगर हम थोड़ा सा यहाँ पे फंडामेंटल्स की तरफ आ जाए, लाइक हमारे पास जो यूएसए में इंटरेस्ट रेट्स की जो एक हाइक थी, ठीक है, उसके अंदर हमें मुसलसल कमी देखने को मिली है, ठीक है। लाइक पहले पचहत्तर परसेंट होते थे, ठीक है, पचहत्तर बी पी एस, सॉरी, फिर फिफ्टी बी पी एस और अब पच्चीस बी पी एस। और चांसेस ये है कि आने वाले जो दो और एफ ओ एम सी मीटिंग होगी उसके अंदर वापस से ट्वेंटी फाइव बी पी एस जो है वो इंक्रीज़ किए जाएंगे। इसके बाद इंटरेस्ट रेट्स को कम किया जाएगा। तो it means कि जब इंटरेस्ट रेट कम होना स्टार्ट हो जाए, मतलब डिक्रीज होना स्टार्ट हो जाए, ठीक है, बढ़ा तो देखो अभी भी रहे लेकिन कम बढ़ा रहे, लेकिन जब बिल्कुल जो बढ़े हैं उनको कम करना स्टार्ट कर दें, ये मार्केट के लिए एक बहुत अच्छी साइन होती है। तो इस बीच अगर आपको कोई भी डंप मिलता है वो कहाँ तक आपको मिलना चाहिए कि आप उसके अंदर एंट्री ले लें। कल फर्स्ट ऑफ ऑल हम यहाँ पे चलते हैं पीछे के राइजिंग वेजेस के बारे में कि यहाँ पे क्या हुआ था। देखो जब बिटकॉइन ने फर्स्ट टाइम यहाँ पे पच्चीस हज़ार, जब एक लूना के क्रैश के बाद बिटकॉइन ने पच्चीस हज़ार डॉलर के एरिया को टच किया था, उस वक्त आपने हर किसी के सेंटीमेंट्स देखे थे कि मार्केट में चलो जी बुल रन आ गया, सब ठीक हो गया, वो मतलब सत्रह हज़ार छः सौ वाज the bottom, लोगों ने मिस कर दिया, ट्रोलिंग चली फुल, ठीक है। लेकिन क्या हुआ, ये राइजिंग वेज पैटर्न बना और उस वक्त लोगों की ग्रीडी, जो जितने भी लोग थे उनकी लालच को देखकर फ़ायदा उठाया गया और मार्केट के अंदर डंप लाया गया, ठीक है। मार्केट सीधा पच्चीस हज़ार से, चलो हम ब्रेकडाउन के बाद अगर इस चीज़ की काउंट करते हैं कितना परसेंट ये डंप आया, तो ऑलमोस्ट ट्वेंटी परसेंट की ये करेक्शन हुई। करेक्शन के बाद मार्केट किसी हद तक स्टेबल हो गई, लेकिन इसके बाद फिर जब हमारे पास एक और राइजिंग वेज बना और राइजिंग वेज बनने के बाद हमारे पास वापस से जो एक फंडामेंटल्स जो थे वो ये थे कि एफ टी एक्स एक्सचेंज जो है वो बैंक बैंक करप्ट जो है वो हो रहे हैं, ठीक है। और सोलाना के जो सीन हुआ, इसके बाद वापस हमने देखा कि इस इंसिडेंट के बाद वापस हमारे पास twenty one twenty two percent तक का जो है वो एक डंप आया और डंप आने के बाद अभी जो मार्केट है वो यहाँ पे हमारे पास अच्छा रिएक्ट कर रही है और यहाँ पे चीज़ें फिलहाल इस वक्त जो है वो अच्छी हो रही है। अगर पहले के हमारे पास पंप आ रहे थे तो उसके अंदर हमारे पास ये था।
इंटरेस्ट रेट्स भी हमारे पास बढ़ाए जा रहे थे, तो दूसरी चीज़ें थे। लेकिन अभी यहाँ पे मैक्रो की अगर हम बात करें, इन चीज़ों को मैक्रो कहते हैं, ठीक है, जो फंडामेंटल्स वर्ल्ड वाइड न्यूज़ होती हैं, इकोनॉमिकल, उन सबको हम कहते हैं मैक्रो, जो कि मार्केट के अंदर असर डाल सकती हैं, ठीक है। वो सब चीज़ें यहाँ पे इस वक्त अच्छी हो रही हैं। यहाँ पे एनएफपी हमारे पास थोड़ा सा बुरा आया था, लेकिन वो चीज़ इतना ज़्यादा मैटर नहीं करती जिस चीज़ को मैंने कवर किया था। अगर अभी आप बात करो BTC की यहाँ पर, तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि राइजिंग वेज पैटर्न ये वापस से बना रहा है और इसने ब्रेक डाउन भी कर दिया। अब BTC के लिए एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन है, वो सपोर्ट जोन कौन सा है, अगर आप गौर से देखोगे तो twenty two thousand six hundred dollars वाला एरिया, जहाँ से BTC ने अभी एक करेक्शन भी लिया, मतलब टच करके वो वापस से पंप भी हुआ है, ठीक है। तो ये एरिया BTC को होल्ड करना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर ये एरिया ब्रेक होता है तो हमारे पास जो कम से कम करेक्शन जो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, अगर यहाँ पे मैं हर चीज़ को हटा दूँ तो कम से कम एटलीस्ट भी हमारे पास इस एरिया की करेक्शन जो है वो पॉसिबल है, ठीक है। लेकिन अगर वहाँ जिस एरिया की मैं चाह रहा हूँ उस एरिया की देखो एटलीस्ट यहाँ तक की करेक्शन चाहिए, ठीक है, क्योंकि BTC गया है ऊपर और ऊपर जाने के बाद इसने बीच में थोड़ा सा गैप ज़रूर लिया, मतलब रुका ज़रूर, लेकिन कोई एक करेक्शन नहीं ली। अगर एक मार्केट ऊपर जा रही है तो उसको चाहिए कि वो जाए, लेकिन करेक्शन ले लेके जाए, ठीक है, ताकि अगर वो डंप भी करे तो वो अपनी सपोर्ट्स पर संभले, ठीक है। अगर वो डंप भी करे तो अपनी सपोर्ट्स पर संभले, ठीक है। लाइक अगर मोमेंटम अगर इस तरीके से आए ना तो मोमेंटम इस तरीके से नीचे आके मार्केट गिर भी सकती है। जिस तरीके से मार्केट ऊपर गई है उस तरीके से मार्केट गिर भी सकती है, याद रखना इस चीज़ को, ठीक है। वो मार्केट अपना असर जल्दी नहीं दिखाएगी, थोड़ा सा लेट दिखा सकती है। अगर मैं आपको यहाँ पे वीकली चार्ट ओपन करके दिखाऊं, और जब लास्ट टाइम यही सिचुएशन हुआ था कि मार्केट बगैर किसी करेक्शन के ऊपर जा रही थी, तो फिर थोड़े दिनों बाद ही आपने देखा कि मार्केट के अंदर कितना गंदा डंप आया, मतलब चौदह हज़ार तक चला गया, तो उन्नीस हज़ार उस वक्त ऑल टाइम हाई था, चौदह हज़ार तक चले गए थे मार्केट को। और फिर इसके बाद जो डंप किया वो सबके सामने, वो क्रैश सबके सामने था, जिसमें मार्केट को थर्टी सेवन हंड्रेड डॉलर्स तक जो है वो क्रैश किया गया था। विथ तकरीबन दो हफ्ते के अंदर मार्केट के अंदर हमारे पास सेवेंटी परसेंट तक का ऑलमोस्ट जो है वो क्रैश आया था, ठीक है। तो हमें चाहिए कि यहाँ पे BTC अगर पंप हो रहा है तो यहाँ पे करेक्शन ले। अब देखो यहाँ पे हम जो एक एरिया देख रहे हैं, सबसे पहले डेली चार्ट के अंदर एक बहुत अच्छी चीज़ हो रही है, और वो अच्छी चीज़ क्या है, यहाँ पे हमारे पास हो रहा है एक गोल्डन क्रॉस, ठीक है। गोल्डन क्रॉस क्या मैं समझा चुका हूँ, लेकिन मैं आपको वापस समझा देता हूँ। ये जो एरिया आप देख रहे हो व्हाइट वाला एरिया, ये हमारे पास पिछले पचास दिन की मूविंग एवरेज, और ये जो आप येलो एरिया देख रहे हो और येलो लाइन, ये है हमारे पास पिछले दो सौ दिन की मूविंग एवरेज। जब इन दोनों का क्रॉस ओवर होता है, क्रॉस ओवर करके व्हाइट लाइन मतलब पचास दिन की मूविंग एवरेज दो सौ दिन की मूविंग एवरेज के ऊपर आ जाती है, तो उसको हम कहते हैं गोल्डन क्रॉस। और गोल्डन क्रॉस का मतलब होता है कि मार्केट का एक गोल्डन एरा स्टार्ट होने वाला है जिसमें मार्केट अप ट्रेंड करती है, ठीक है। सेम इसी का उल्टा होता है डेथ क्रॉस। डेथ क्रॉस में क्या होता है, जिस तरह व्हाइट लाइन ऊपर चली जाती है तो गोल्ड क्रॉस हो जाता है, फिर गोल्डन क्रॉस। इसमें यह होता है कि व्हाइट लाइन जो होती है वो सरपास कर देती है येलो लाइन को, और फिफ्टी मूविंग एवरेज दो सौ मूविंग एवरेज के नीचे आ जाती है, उसको कहते हैं डेथ क्रॉस, मतलब मार्केट की मौत होने वाली है और मार्केट एक डाउन ट्रेंड में जाएगी। जैसे कि आपने यहाँ पे अगर हम लेटेस्ट एग्जांपल के बारे में बात करें तो डेथ क्रॉस के बाद मार्केट ने अपने कभी इस एरिया को टच नहीं किया, एक बार रिट्रेसमेंट ली और उसके बाद मार्केट डाउन ट्रेंड के अंदर कंटिन्यूसली जाती रही, और अभी BTC के अंदर एक गोल्डन क्रॉस हो रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे अगर आप देखोगे इसकी हिस्ट्री थोड़ी सी मैं आपको अगर दिखाता चलूँ तो गोल्डन क्रॉस जब हमारे पास पास्ट में हुआ था तो क्या हुआ था, एक गोल्डन क्रॉस हुआ, मार्केट ने अपना अप ट्रेंड पकड़ा, एक डेथ क्रॉस हुआ, मार्केट ने डाउन ट्रेंड पकड़ा, एक गोल्डन क्रॉस हुआ, मार्केट ने अपना अप ट्रेंड पकड़ा। तो ये मार्केट के लिए अच्छी बात होती है। यहाँ पे देखो एक और गोल्डन क्रॉस हुआ, मार्केट ने अपना अप ट्रेंड पकड़ा, यहाँ पे एक डेथ क्रॉस हुआ, मार्केट ने अपना डाउन ट्रेंड पकड़ा, ठीक है। तो हम पास के जरिए चीज़ों को यहाँ पे ऑब्जर्व करके देख सकते हैं। तो यहाँ पे ये जो एरिया बन रहा है ये कौन सा एरिया है, अगर आप इस चीज़ को ऑब्जर्व करो तो ये एरिया हमारे पास हमारी बहुत ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन है। और वो कौन सी सपोर्ट जोन है, वो है हमारे पास उन्नीस हज़ार पाँच सौ डॉलर्स वाला एरिया, जो हमारे पास पिछली रैली का बॉटम भी रहा है। और अभी की अगर हम बात करें तो ये एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस थी जो ब्रेक हुई और अभी तक रिटेस्ट नहीं हुई है। यहाँ पे सी एम ई गैप भी है। तो मेरी अगर एंट्री की बात करें तो मेरी एंट्री इस दो पार्ट्स के अंदर होगी, ठीक है। फर्स्ट पहली एंट्री अगर मैं लूंगा तो वो यहाँ पे मैं लूंगा थोड़ी सी 25 से 20% पोर्टफोलियो की अगर मैं लूंगा किसी कॉइन के अंदर, बिटकॉइन के अंदर, तो यहाँ पे मैं ले सकता हूँ अपनी इक्कीस हज़ार पाँच सौ डॉलर वाली सपोर्ट जोन के ऊपर जो बिटकॉइन का एरिया बनता है वहाँ पर मैं ले सकता हूँ। और दूसरी एंट्री जो कि मैं अच्छे पोर्टफोलियो के साथ लूंगा वो मैं उन्नीस हज़ार पाँच सौ आठ सौ डॉलर वाले एरिया के ऊपर जो है वो ले सकता हूँ। तो चाहिए हमें कि यहाँ पे एक इसकी रिट्रेसमेंट हो, क्योंकि ये अब इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन बन चुका है BTC के लिए। अब एक जो मैं बुरी चीज़ देख रहा हूँ वो वीकली लेवल के अंदर मैं देख रहा हूँ, और वीकली लेवल के अंदर बिटकॉइन की हिस्ट्री में फर्स्ट टाइम यहाँ पे डेथ क्रॉस होने वाला है। यहाँ पे वीकली चार्ट आप देख सकते हो, वीकली चार्ट की 50 मूविंग एवरेज 200 मूविंग एवरेज के ऑलमोस्ट नीचे आने वाली है। तो ये एरिया एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है। तो अगर हमें इस एरिया को ब्रेक करना है तो हमें चाहिए कि हम एक करेक्शन लें और फिर से एक रैली के साथ आए मार्केट के अंदर, एक अच्छे माइक्रो के साथ, और इस एरिया को ब्रेक करके इसको इंपॉर्टेंट सपोर्ट बनाए, क्योंकि ये डेथ क्रॉस बिटकॉइन की हिस्ट्री के अंदर फर्स्ट टाइम होने वाला है, जिसको बहुत ज़्यादा कम लोग देख रहे हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें अब आपने एंट्री किस तरीके से लेनी है। देखो अगर आपने कोई भी लॉन्ग टर्म के लिए एंट्री लेनी है तो मैं आपको एक एग्जांपल दिखाता हूँ। ये एक सॉश कॉइन था जो कि मैंने दिया है तेरह जनवरी को, ठीक है। आज से आप दो हफ्ता पीछे चले जाओ, ठीक है। ये सॉश कॉइन था। अब इसके बारे में मैंने आपको क्यों कहा ये टू एक्स से टेन एक्स सेटअप है, क्योंकि इसको एक्यूमुलेट करो कॉइन को, क्योंकि ये ए आई बेस्ड कॉइन है। ए आई बेस्ड कॉइन हमने आपको जितने भी रिकमेंड किए थे, मैं आपको यहाँ पे मार्केट अपडेट्स में जाके दिखाता हूँ। आप मेरी है ना ये वाली वीडियो देखना जो मैंने इस मंथ के जनवरी के स्टार्ट में डाली थी, ठीक है। इसके अंदर मैंने आप लोगों को छः कॉइन सजेस्ट किए थे। आर एन डी आर जो कि गेमिंग कॉइन था वो दो सौ परसेंट ऊपर गया, ठीक है। एजिक्स जिसके बारे में आपको बताया गया था ए आई का सबसे बड़ा कॉइन, वो यहाँ पे हमारे पास ढाई सौ परसेंट तक पंप हुआ, ठीक है। टी एल एम हमारे पास सत्तर परसेंट तक, और स्वाश जो मैंने आप लोगों को फ्री ग्रुप में भी दिया था वो यहाँ पे फिफ्टी परसेंट तक पंप हुआ, क्योंकि ये ए आई के कॉइन है, ठीक है। आने वाला जो टाइम है वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का है, तो आप कोशिश करो कि ए आई कॉइन्स के अंदर जब भी आपको एक आपको एक अच्छी अपॉर्चुनिटी मिले बिटकॉइन करेक्शन में, तो आप उनके अंदर एंट्री लो। क्योंकि देखो बेयर मार्केट के अंदर मैंने आपसे शेयर किया, इसके मैंने देखो दो तीन टारगेट्स दिए थे, जिसमें से दो टारगेट्स हमारे अचीव हो गए हैं। दो टारगेट्स, दूसरा कौन सा था जीरो पॉइंट ट्वेंटी सिक्स, जो कि आज हमारा अल्हम्दुलिल्लाह अचीव हो गया। और इसने सिर्फ इक्कीस दिन से पहले पहले, समझ रहे हो ना, इक्कीस दिन के अंदर पैसा डबल, तो इक्कीस दिन से पहले पहले मैंने इसके अंदर हम लोगों ने सबने ग्रुप वालों ने इसके अंदर अपना पैसा डबल किया, लोग हंड्रेड हंड्रेड परसेंट प्रॉफिट के अंदर है। अब मैंने क्या किया, अपनी जितनी भी इन्वेस्टमेंट थी इस कॉइन से वो मैंने निकाल ली है, और जो मेरा प्रॉफिट बचा हुआ है वो मैंने इसके अंदर लॉन्ग टर्म के लिए छोड़ दिया, क्योंकि स्वाश एक ऐसा लो कैप कॉइन है जो कि ए आई बेस्ड टीम वर्किंग है और ये किसी भी वक्त ब्लास्ट हो सकता है। लेकिन अब आप रिस्क में आ गए हो क्योंकि आप अब थोड़ा लेट करो, तो आप कोशिश करो कि आपको एंट्रीज पर छक्के मारो, अपॉर्चुनिटीज पर छक्के मारो, और देखो कि कौन सा ऐसा सेटअप है ए आई बेस्ड, उसमें आप पैसा डालो। A I gaming web web three point O, ये तीन चीज़ें जो है वो फ्यूचर है, बाकी आप हर चीज़ से हट जाओ, सिर्फ और सिर्फ इन तीन चीज़ों के अंदर पैसा डालो, क्योंकि ये तीन प्रोजेक्ट्स आपके सामने सामने बेयर मार्केट के अंदर थ्री एक्स से फाइव एक्स हो रहे हैं। तो जस्ट इमेजिन जब बुल मार्केट आएगी तब इन प्रोजेक्ट्स की क्या हालत होने वाली है, तब तो ये टेन एक्स से फिफ्टी एक्स इनके लिए कोई मामूली बात थोड़ी है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपने अगर अपनी एंट्री लेनी है तो इस तरीके से लेनी है। फ्री सिग्नल्स के अंदर और डिस्कॉर्ड के अंदर भी हम लोग यहाँ पे आप लोगों को फ्री एंट्रीज देते हैं, जिससे आप अच्छा प्रॉफिट बना सकते हो। डिस्कॉर्ड हम लोगों ने काफ़ी ज़्यादा अपडेट कर दिया है, यहाँ पे हमने जनरल चैट का सेक्शन खोल दिया है जहाँ पे लोग आपस में बात कर सकते हैं। यहाँ पे जो लोग जितनी आपस में बात करेंगे उन सबके जो होते हैं ना वो लेवल इंक्रीज किए जाते हैं, ठीक है। जैसे लोगों के लेवल जितनी वो चैट करेंगे उनके लेवल इंक्रीज किए जाएंगे। और at the end leader board में हम यहाँ पे देखते हैं कि किसका रैंक अच्छा है, कौन लीडर बोर्ड में टॉप पे, उसको हम गिव अवे से नवाजते हैं या हम उसको प्रीमियम ग्रुप के सब्सक्रिप्शंस देते हैं। यहाँ पे आप देखोगे तो आपके पास गेम्स आ चुके हैं एकिनेटर वगैरह, जिसमें आप गेम्स बैठ के खेल सकते हो, लोग यहाँ पे बैठ के खेल रहे होते हैं वगैरह। तो आप एक्टिव रहो डिस्कॉर्ड पे, एक दूसरे की मदद करो। यहाँ पे कोर्सेज मैंने अपलोड किए हैं, कुछ आर्टिकल्स वगैरह, यहाँ पे आपको पूरा ऑल इन वन मिल जाएगा, फ्री सिग्नल्स मिल जाएंगे, मार्केट की हर तरीके की अपडेट्स जो मैं आपको अभी बता रहा हूँ, ये चीज़ मैंने कल भी बताई थी लोगों को। देखो जब बिटकॉइन तेईस हज़ार दो सौ पर ट्रेड हो रहा था तब मैंने लोगों से चीज़ कही थी और पूछा भी था कि ज़्यादातर लोगों को क्या लगता है, और ज़्यादातर लोग डंप एक्सपेक्ट कर रहे थे, डेढ़ सौ लोगों ने डंप की तरफ यहाँ पे वोट किया था और एक्जैक्टली अभी वैसा ही हो रहा है। तो इस तरीके की सिचुएशन है। BTC के अंदर एंट्री कहाँ बनानी है ये भी मैंने आपको बताया, किस तरीके से एंट्री बनानी है वो भी मैंने आपको बताया, ठीक है। तो ये सारी सिचुएशन है मार्केट की इस वक्त, तो इस तरीके का सीन है, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत ही ज़्यादा ख्याल रखना। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह।